ठीक है, चलो नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, determination of foreign exchange rate. Determination of foreign exchange rate, सब सामने देखेंगे बेटा। अभी बेटा किसी भी मार्केट में कोई भी कॉमोडिटी बिकती है तो उसका प्राइस कैसे डिटरमाइन होता है? Demand and supply pressure. किसी भी मार्केट में कोई भी कॉमोडिटी बिकती है, एक ही तरीका उसका। तो बेटा फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में फॉरेन एक्स करेंसीज बिकती हैं तो उनका रेट कैसे डिटरमाइन होता होगा? Upon demand and supply pressure, based upon demand and supply. तो बेटा आपको करना क्या है, कर्व फ्रेम करना है और इसकी एक्सप्लेनेशन देनी है। ठीक है, एक्सप्लेनेशन लिखने का तरीका मैं बताऊंगा, एक बार बता दूं दोबारा नहीं बताऊंगा। ठीक है, मेरे को ऐसे बहुत सारे डायग्राम बनाने हैं। अभी मेरे को इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करना है। आपने माइक्रो में भी पढ़ा है, इंक्रीज इन डिमांड का इफेक्ट क्या पड़ता है इक्विलिब्रियम पे, ऐसे ही फिर बेटा डिक्रीज इन डिमांड का, वैसे इंक्रीज इन सप्लाई का, ऐसे डिक्रीज इन डिमांड सप्लाई का। तो इसके बाद चार डायग्राम और बढ़ने बनने वाले हैं। तो एक बार बता दूं मैं आपको, एक्सप्लेनेशन एक बार समझा देता हूं। ठीक है, चलो अभी सब सामने देखेंगे बेटा। लो जी बेटा, अभी आप करोगे क्या, इतना सा आपने डायग्राम बनाया, मैं पहले इसकी एक्सप्लेनेशन समझाने की कोशिश करता हूं। ठीक है, आपको बता देता हूं बेटा, पांच पॉइंट यहीं से लिखे जाएंगे, पांच पॉइंट। मुझे नहीं पता आप क्या समझते हो। ठीक है, अभी कुछ भी नहीं किया, पांच पॉइंट लिखे जाएंगे इससे। कैसे लिखोगे? सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहले पॉइंट में बताओगे बेटा in the diagram X axis पे हमने क्या चीज को लिया है, क्या चीज लिया हमने यहां पर, demand and supply of forex. फिर बताओगे बेटा वाई एक्सिस पे हमने क्या चीज ली है, रेट ऑफ फॉरेक्स। फिर बताओगे बेटा हमने डिमांड कर्व ड्रॉ किया है जिसका नाम है डीडी, और ये हमेशा कैसा होता है, नेगेटिवली स्लोप्ड होता है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। ठीक है, फिर बताओगे बेटा सप्लाई कर्व के बारे में। सप्लाई कर्व जिसका नाम हमारे डायग्राम में एसएस है, ये पॉजिटिवली स्लोप्ड है from left to the right. फिर बताओगे बेटा पॉइंट ई के बारे में, पॉइंट ही कौन सा है? इक्विलिब्रियम पॉइंट है बेटा, जहां डिमांड और सप्लाई ने एक दूसरे को इंटरसेक्ट किया है। बेटा ओ आर बनने वाला है ऑप्टिमम रेट और ओ क्यू बनने वाला है optimum quantity demanded and supplied. ठीक है ना बेटा, ये वो रेट है बेटा जिसपे डिमांड और सप्लाई एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं। बेटा यही रेट डिटरमाइन हो जाएगा। ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है, इतना तो पढ़ा ही है यार कभी ना कभी। चलो बेटा मैं आपसे पूछता हूं ये सिचुएशन क्या है, ये ये इलाका कौन सा है? ये बेटा एक्सेस सप्लाई है। एक्सेस सप्लाई नहीं दिखाई दे रही, सप्लाई कर्व ये है, डिमांड कर्व यहां पर और सप्लाई कर्व ये है, सप्लाई ज्यादा नहीं दिखाई दे रही। ये इलाका कौन सा है? सप्लाई कर्व इतना सा, ये क्या है? डिमांड कर्व। ये क्या है बेटा? ये एक्सेस डिमांड है सारी, ये सारी एक्सेस डिमांड है। ठीक है, चलो इनके बारे में भी कर देते हैं कुछ बात, अभी कर देते हैं, ठीक है, आगे की कोई टेंशन नहीं, अभी करते हैं इसकी बात। लो मैं ये रब कर दूं क्योंकि मुझे इससे रिलेटेड कुछ बात करनी है। ये तो समझ में आ रहा है ये एक्सेस डिमांड और एक्सेस सप्लाई कैसे है। बेटा अगर रेट बढ़ता है तो डिमांड गिरती है, सप्लाई बढ़ती है, ठीक है, ऐसे ही होता है। रेट बढ़ने पर क्या हुआ बेटा, डिमांड फॉल हो गई, कितनी रह गई? जीरो क्यू वन। पहले क्या थी? जीरो क्यू थी, अब क्या रहेगी? Zero Q one. बेटा सप्लाई पहले क्या थी? जीरो क्यू थी, सप्लाई बढ़ गई, क्या हो गई? जीरो क्यू टू होगी। बेटा अब होगा क्या समझो, जैसे ही रेट बढ़ेगा डिमांड कम हो जाएगी, सप्लाई बढ़ जाएगी। जैसे ही रेट बढ़ेगा बाबू, रेट बढ़ने से क्या होगा? सप्लाई बढ़ जाएगी, दुनिया सप्लाई करना शुरू कर देगी, डिमांड करनी कम कर देगी। ये बेटा फोर्स करेगी इस रेट को कि ये दोबारा इक्विलिब्रियम पर शिफ्ट हो जाएगा। खुद सोचो ना, एक डॉलर सत्तर रुपए का था, अब तिहत्तर रुपए का हो गया, दुनिया बेचना शुरू कर देगी, उन्हें तो कमाई दिख रही है, तीन रुपए बढ़ गया, बेचो बेचो बेचो। सप्लाई आप ज्यादा करोगे, डिमांड उतनी नहीं है बेटा, रेट गिरेगा, रेट ये बेटा कोशिश पूरी करेगी, एक्सेस सप्लाई पूरी कोशिश करेगी ये दोबारा इक्विलिब्रियम तक शिफ्ट हो जाए। ठीक है, एक पॉइंट इसका, सिक्स्थ पॉइंट। सेवेंथ पॉइंट, बेटा रेट कम हो गया, रेट कम हो गया, रेट हो गया are to. अब क्या होगा बेटा, डिमांड बढ़ गई, सप्लाई कम हो गई, ठीक है, रेट कम हो गया, लोग ज्यादा डिमांड करनी शुरू कर देंगे और सप्लाई करनी कम कर देंगे। बेटा जैसे ही डिमांड वो बढ़ाने शुरू करेंगे, रेट बेटा दोबारा शिफ्ट होने की कोशिश करेगा इक्विलिब्रियम तक। सेवेंथ पॉइंट, बात ओके, डायग्राम समझ आया, फिट फाइन, ठीक है, रब कर दूं। Determination of FOREIGN EXCHANGE RATE समझ आया पूरा? सात पॉइंट लिखे जा सकते हैं, हर डायग्राम में सात पॉइंट लिखे जा सकते हैं, बता रहा हूं आपको बहुत आराम से। मैं नौ नौ पॉइंट भी लिखवा सकता हूं आपको, लेकिन इतना भी लिख दोगे तो फिर छह नंबर में होगा तो छह मिलेंगे। कई बार हो जाता है बेटा एग्जामिनर ये क्वेश्चन दे देता है, छह नंबर में से पूरी यूनिट में से कुछ नहीं आता, सॉरी पहले पूरे चैप्टर में से कुछ नहीं आता, ये आ जाता है छह नंबर। तो बेटा अगर ये फ्री के नंबर भी नहीं लिए तो बेटा फिर कुछ नहीं किया धरती पे आके, ठीक है। अब बेटा नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, इससे रिलेट करता है इंक्रीज इन डिमांड का क्या इफेक्ट पड़ता है इक्विलिब्रियम पर, ठीक है। अब इंक्रीज इन डिमांड का इफेक्ट देखना है, और यकीन मानना बेटा इसमें सोचना कुछ भी नहीं है, सोचना कुछ नहीं है, सिर्फ बेटा डायग्राम ही डायग्राम सब कुछ है, ठीक है। चलो जी सामने देखना जरा मेरी तरफ, एक्स एक्सिस पे demand and supply of forex, demand and supply of forex, बेटा वाई एक्सिस पे rate of forex, demand curve negatively sloped, supply curve positively sloped, जहां इंटरसेक्ट करा पॉइंट ई, अगर इसके पहला लाइन खींचोगे तो यहां बनेगा रेट, यहां बनेगी क्वांटिटी, ठीक है। पांच पॉइंट लिख लिए, क्या लिखोगे? एक्स एक्सिस पे क्या लिया, वाई एक्सिस पे क्या लिया है, उसके बाद बेटा डिमांड कर्व का नाम क्या है हमारे एग्जांपल में, डीडी, कैसा स्लोप्ड है, नेगेटिवली स्लोप्ड है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, ठीक है। सप्लाई कर्व कैसा है बेटा, पॉजिटिवली स्लोप्ड है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, लिख दोगे, पॉइंट नंबर ई एक्सप्लेन कर दोगे, आर की बात बता दोगे, क्यू की बात बता दोगे, पांच पॉइंट हो गए, ओके बात। चलो अब उसने क्या कहा, इंक्रीज इन डिमांड का इफेक्ट क्या है, चलो देख लेते हैं बेटा। इंक्रीज इन डिमांड है, कहां शिफ्ट करूं, राइट लेफ्ट, डिमांड कर्व को कहां शिफ्ट करूं, राइट राइट। और अब एक बात सुन लो बेटा, अगर आज तक ये भी बात सीखी नहीं है, जब भी इंक्रीज होगा, जिस भी कर्व में इंक्रीज करने को कहेगा वो हमेशा राइट शिफ्ट होगा, ठीक है। ये यहां पर है, कहां शिफ्ट करना है, राइट, करो जी शिफ्ट, ठीक है। नया डिमांड कर्व बना, फटाफट बोलो नाम, डी वन रख दो, चलो नाम रख दिया डी वन, जहां पर इसने सप्लाई कर्व को इंटरसेक्ट करा उसका नाम रख दिया ई वन, ठीक है। अच्छा चलो देख लेते हैं बेटा, रेट पे इंपैक्ट पड़ा कुछ, रेट कुछ बढ़ गया, क्वांटिटी पे कुछ इंपैक्ट पड़ा, क्वांटिटी बढ़ गई। अब क्या करोगे, सिक्स्थ पॉइंट लिखना है, एक्सप्लेनेशन, क्या करूं, क्या लिखूं, आप बताओ बेटा। इंक्रीज इन डिमांड नया कर्व बनाएगी, जो बेटा डिमांड करके राइट में बनाएगी, नया कर्व बनाया जिसका नाम रखा डी वन, डी वन।
ठीक है, इसने सप्लाई कर्व को जहाँ इंटरसेक्ट करा वहाँ हमारे को एक नया पॉइंट मिला, नया इक्विलिब्रियम मिला जिसका नाम है E1। ठीक है, जिसकी वजह से बेटा रेट शिफ्ट हुआ R to R one, जिसकी वजह से बेटा क्वांटिटी शिफ्ट हुई Q to Q one. खत्म बात, ओके, समझ आई एक्सप्लेनेशन? सात पॉइंट आराम से बन रहे हैं पक्का से, चलो ठीक है। डिक्रीज इन डिमांड का इफेक्ट क्या है? अब डिक्रीज इन डिमांड,
O R optimum है ना?
हाँ ये ऑप्टिमम था बेटा, अब ये नया मिला है, प्राइस तो बढ़ा है, सॉरी रेट तो बढ़ा है और ये क्वांटिटी, ठीक है। इसमें सोचना तो कुछ होता ही नहीं, सच बात तो ये है बेटा, ये तो फ्री के नंबर है। लो चलो देखते हैं बेटा, next one, decrease in demand का इफेक्ट क्या पड़ेगा। लो जी, डिमांड कर्व बन गया, सप्लाई कर्व बन गया, पॉइंट ई आ गया, आर आ गया, क्यू आ गया, ठीक है। Decrease in demand, right shift करो, लेफ्ट, लेफ्ट पक्का, ये रहा, लेफ्ट शिफ्ट कर दो बेटा, डी वन, डी वन, ठीक है बेटा। सप्लाई कर्व को जहाँ इंटरसेक्ट किया ई वन, ठीक है। लो जी, परपेंडिकुलर ट्रेस करो, आर वन क्यू वन, पाँच पॉइंट की एक्सप्लेनेशन सिमिलर है। सिक्स पॉइंट क्या लिखोगे? डिक्रीज इन डिमांड का इफेक्ट क्या है? डिमांड कर्व नया बनेगा जो बेटा लेफ्ट में बनेगा जिसका नाम है डी वन। इसने जहाँ पर सप्लाई कर्व को इंटरसेक्ट किया जो एस एस था वहाँ पर हमें एक नया पॉइंट मिला known as E one, perpendicular trace करा एक्स एक्सिस पे भी वाई एक्सिस पे भी, बेटा हमें पता चल रहा है रेट गिर रहा है as well as quantity. Quantity shift हो जाएगी Q to Q one, rate shift हो जाएगा R to R one, that's it. बात ओके, फिट फाइन। अगला इंक्रीज इन सप्लाई का इफेक्ट। लो जी जल्दी जल्दी बताना बेटा, अब थोड़ी स्पीड बढ़ा लेते हैं बेटा, मेरा ख्याल समझ में आना शुरू हो गया कि क्या चीज है ये, ठीक है। अब स्पीड बढ़ा लेते हैं, ठीक है। वैसे बता देता हूं टॉपिक कुछ हमारा पंद्रह मिनट का रहता है, सब खत्म हो चुका है चैप्टर, ठीक है। X axis origin, Y axis, demand curve, supply curve. बेटा अब सोचकर बोलना, ठीक है। अब इंक्रीज इन डिमांड की बात नहीं चल रही, अब बात चल रही है सप्लाई की। राइट शिफ्ट करो, लेफ्ट, इंक्रीज हमेशा राइट, ठीक है। मैंने जान के बोला था, सोच कर बोलना, आप फिर लेफ्ट कर देते हो उसको। कहाँ करो? राइट। बेटा करो जी, राइट वर्ड शिफ्ट कर दिया, नया सप्लाई कर्व एस एस, जहाँ डिमांड कर्व को इंटरसेक्ट करा वो ई वन। चलो जी परपेंडिकुलर ट्रेस कर रहा, R one and Q one. अब बेटा एक्सप्लेनेशन, पांच पॉइंट सेम, सिक्स पॉइंट बोलो। इंक्रीज इन सप्लाई क्या करेगा बेटा, नया सप्लाई कर्व बनाएगा जो पुराने सप्लाई कर्व के राइट में होगा, जिसका नाम एस वन एस वन है। जहां इसने डिमांड कर्व को इंटरसेक्ट किया, नया पॉइंट मिला नोन एज ई वन। बेटा अगर हम परपेंडिकुलर ट्रेस करें ई वन से, ठीक है, दोनों एक्सेस पे, तो हमें पता चल रहा है रेट गिर रहा है लेकिन क्वांटिटी बढ़ रही है। बात ओके, बढ़िया। चलो अब क्या है, डिक्रीज इन सप्लाई। लो जी ये भी निपटाओ। लो जी बात करते हैं बेटा डिक्रीज इन सप्लाई की। Demand curve point E R Q, बेटा डिक्रीज इन सप्लाई है, कहां बनेगा, लेफ्ट बना दिया एस वन एस वन, जहां इंटरसेक्ट करा point E one, perpendicular trace कर लेना बेटा आर वन एंड क्यू वन, ठीक है। पांच पॉइंट के एक्सप्लेनेशन सेम, नया कर्व बना एस वन एस वन जो लेफ्ट में बनेगा पुराने सप्लाई कर्व से, जहां इसने डिमांड कर्व को इंटरसेक्ट किया वो पॉइंट है ई वन, परपेंडिकुलर दोनों एक्सिस पे ट्रेस करे, रेट बेटा बढ़ रहा है, क्वांटिटी गिर रही है पहले के कंपैरिजन में, ठीक है जी। सब टॉपिक खत्म हो गया, लास्ट रह गया फॉरेन एक्सचेंज मार्केट। अब ये बहुत काम की बात है, पेपर में अगर ये क्वेश्चन इसका आएगा मुझे कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। एक बात और बेटा, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट को समझाने के लिए मुझे एक आधा कंसेप्ट बहुत डिटेल में पढ़ाना है, ठीक है, जिसमें मैं पांच मिनट खर्च करना चाहता हूं, ठीक है। ये सीए फाइनल में जाकर नॉलेज आएगी वैसे ढंग से तरीके से तो, लेकिन आपके कोर्स में उसका हल्का सा पॉइंट दिया हुआ है, लेकिन मैं अगर हल्के से बात बता दूं तो समझ कुछ नहीं आएगा, रटना पड़ जाएगा, इसलिए मैं बेटा समझाना ही चाह रहा हूं। तो पांच मिनट एक्स्ट्रा खर्च कर लो, कुछ चीज समझ लो ढंग से, ठीक है, रटने की जरूरत नहीं है। अभी मेरे को स्पेक्यूलेशन वाले पॉइंट भी समझाने हैं, याद है मैंने दोनों जगह छोड़े हैं, ठीक है बेटा। टॉपिक का नाम है foreign exchange market. Foreign exchange market क्या होती है? मार्केट तो यही होती है, हाँ, there is a large number of buy and sell. Foreign exchange market क्या होती है? It is the market where foreign currencies are bought and sold. Foreign currencies are bought and sold. बेटा देखो एक बात समझ लो, कोई भी मार्केट में क्या डील होता है, जो जिस चीज की मार्केट है वही खरीदा और बेचा जाता है, इसलिए ये है किस चीज की मार्केट, फॉरेन एक्सचेंज की मार्केट है। तो फॉरेन एक्सचेंज ही तो खरीदी और बेची जाएंगी, फॉरेन एक्सचेंज ही तो फॉरेन करेंसीज है, ठीक है ना। आपके कोर्स में इससे रिलेटेड दो टॉपिक है, एक है बेटा मार्केट है कितने तरीके की, और एक है बेटा फंक्शंस क्या है फॉरेन एक्सचेंज मार्केट के। बेटा देखो पहले ही एक बात क्लियर कर देता हूं, इट इज अ मार्केट बोलने का मतलब ये नहीं होता कि हाँ कोई फिजिकल लोकेशन होगी इसकी। मार्केट बोलने का मतलब होता है इट इज अ सिस्टम, एक एक सिस्टम, सिस्टम है। आपको मैं, अ, business studies में प्राइमरी मार्केट पढ़ाता हूं। प्राइमरी मार्केट किसी जगह पे है पूरी दुनिया में? नहीं बेटा, इट इज अ सिस्टम कि पहली बार जब भी सिक्योरिटी बेचेगी कंपनी तो बेटा क्या करेगी, प्राइमरी मार्केट में बेचेगी। प्राइमरी मार्केट कोई जगह थोड़ी है, इट इज अ सिस्टम। इसलिए बता रहा हूं बेटा फॉरेन एक्सचेंज मार्केट कोई जगह नहीं है, ये एक सिस्टम है जिसमें कमर्शियल बैंक पार्टिसिपेट करता है, जिसमें रिजर्व बैंक पार्टिसिपेट करता है, जिसमें कुछ ब्रोकर हो सकते हैं, जिसमें एक्सपोर्टर इंपोर्टर हो सकते हैं। ये एक सिस्टम है, कोई लोकेशन नहीं है इसकी कहीं पर भी। ये बात क्लियर रखना, ठीक है ना, क्योंकि आप कंफ्यूज हो गए अगर ये बात क्लियर नहीं रखोगे। आप सोचोगे कोई जगह है जहां पर जाकर फॉरेन करेंसी खरीदनी बेचनी है, कोई जगह नहीं है बेटा, इट एक, एक सिस्टम है, ठीक है। चलो बेटा फॉरेन एक्सचेंज मार्केट दो तरीके की है, ठीक है। एक का नाम है स्पॉट मार्केट और एक का नाम है फॉरवर्ड मार्केट। लो जी समझने की कोशिश करते हैं, spot market and forward market. बेटा इसको समझाना है मैंने बहुत ध्यान से। इसको समझाने के साथ साथ क्या होगा, फॉरवर्ड मार्केट समझ में आएगी, और क्या होगा, स्पेक्यूलेशन वाले पॉइंट क्लियर हो जाएंगे, और क्या होगा, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट के तीन फंक्शन है, उसमें से एक फंक्शन क्लियर हो जाएगा known as hedging function. Hedging मतलब अपने रिस्क को कम करना, हेज करना, रिस्क को खत्म करने की कोशिश करना। समझाऊंगा मैं, मैं बहुत डिटेल समझाऊंगा, सीए फाइनल की बात बताऊंगा आपको, ठीक है। आपको बहुत अच्छा लगेगा सुन के, अच्छा ऐसा भी कुछ होता है। चलो स्पॉट मार्केट क्या होता है बेटा? स्पॉट मार्केट का मतलब क्या होता है बेटा, transaction today settled at today. आज ट्रांजैक्शन करो, आज ही सेटल करो, खत्म कहानी। आपको फॉरेन जाना है, आप गए बैंक, बैंक में दिया इंडियन रुपी फॉरेन करेंसी ली, आज ही ट्रांजैक्शन ली, आज ही सेटल डाउन कराए, हो गया बेटा। ये होता है काम स्पॉट मार्केट में। फॉरवर्ड मार्केट क्या होता है बेटा? फॉरवर्ड मार्केट होता है बेटा transaction today settled at future date, settled at future date. Settle कभी फ्यूचर में करेंगे, ट्रांजैक्शन तो आज की है लेकिन सेटल कर करेंगे कभी कर लेंगे फ्यूचर में, ठीक है बेटा। ये रिस्क से बचाने के लिए हमें मार्केट, यहीं पर स्पेक्यूलेशन आपको समझ में आ जाएगा, यहीं पर आपको हेजिंग फंक्शन समझ में आ जाएगा। मैं डिटेल्ड उठा रहा हूं इस टॉपिक को, ठीक है, डिटेल्ड उठा रहा हूं इसको, ठीक है। अभी मैं ये रब कर रहा हूं बेटा क्योंकि मुझे बहुत सारे एग्जाम्पल देने आपको, तो समझ में आएगा। फिलहाल के लिए भी याद रख लो, फॉरवर्ड मार्केट क्या होता है बेटा, transaction today settled at future date. Spot market transaction today settled at today, ठीक है ना। चलो चलो जी करते हैं बात बेटा इसकी।
चलो देखना जरा मेरी तरफ बेटा, आज फर्स्ट ऑफ अप्रैल है, ठीक है। मैंने ना आज कोई गुड्स इंपोर्ट कर लिए डॉलर वन लाख के। अभी मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं फॉरवर्ड मार्केट आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, ठीक है। मैंने एक लाख डॉलर के कोई गुड्स इंपोर्ट कर लिए, मेरे इंपोर्टर से ठीक, सॉरी मेरे एक्सपोर्टर से ठीक ठाक टर्म है। मैंने उसको बोला तेरे को पेमेंट मिलेगी थर्टीएथ जून को, तीस, तीन महीने के बाद। उसने कहा ओके, तीस जून को मुझे पेमेंट करनी है, ठीक है। अब मेरे को डर है कि यार आज तो एक डॉलर का प्राइस ना सत्तर रुपए चल रहा है, ठीक है, कल ये तीन महीने के बाद तीस जून तक अगर पिचहत्तर रुपए पहुंच गया तो मेरी एक्सपेक्टेशन है डॉलर का प्राइस बढ़ेगा। एक्सपेक्टेशन तो हो ही सकती है क्योंकि डॉलर एक स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी है इकॉनमी की, तो बेटा जनरली इंपोर्टर को बहुत डर लगता है। बेटा अगर ये पिचहत्तर लाख रुपए पहुंच गया ना, पांच लाख का नुकसान हो गया सीधा सीधा। समझ और समझ में आ रहा है ना? आज अगर पेमेंट करनी होगी इंपोर्टर को तो कैसे करोगे? सत्तर लाख रुपए लेकर जाओगे, एक डॉ-, एक लाख डॉलर मिल जाएंगे, पेमेंट कर दोगे। अगर बेटा ये तीन महीने बाद पिचहत्तर रुपए का हो गया तो पिचहत्तर लाख लेके जाने पड़ेंगे, तब मिलेंगे एक लाख डॉलर, पांच लाख का नुकसान होगा, पांच लाख का। समझ आ रही है बात? तो बेटा आपको डर है, आपकी एक्सपेक्टेशन है ये पक्का बढ़ेगा। आपने क्या करा, आज गए फॉरवर्ड मार्केट में कि मैं डॉलर बाय करता हूं आज के प्राइस पे, लेकिन ट्रांजैक्शन टुडे, आज ट्रांजैक्शन कर रहा हूं, एक लाख डॉलर बाय करता हूं, settled at future date, payment करूंगा तीस जून को। उसने कहा ठीक है, पेमेंट कब करेगा? तीस जून को। लेकिन इसके बदले में ना तुझे एक प्रीमियम देना पड़ेगा, नोन एज ऑप्शन प्रीमियम बोलते हैं इसको। प्रॉपर्टी कभी खरीदते हैं तो क्या होता है बेटा, तीन महीने के बाद करेंगे पेमेंट, तीन महीने के बाद रजिस्ट्री करा लेंगे। लेकिन आज क्या करेंगे, आज अच्छा डाउन पेमेंट कर देते हैं, जिसको आप बोलते हैं बयाना दे देते हैं आज प्रॉपर्टी का। यही होता है, डाउन पेमेंट आज कर देते हैं, तीन महीने के बाद बाकी बची हुई पेमेंट दे देंगे और रजिस्ट्री ले लेंगे। बिल्कुल वहां पर, यहां पर भी यही होता है। बेटा आपने क्या करा, आपने कहा तीस जून को खरीद जाऊंगा आकर एक लाख डॉलर, सत्तर के प्राइस पे ही खरीदूंगा, प्राइस कुछ भी हो मुझे मतलब नहीं है, ठीक है, और मैं ऑप्शन प्रीमियम आपको देके जा रहा हूं पचास हजार रुपए। बात ओके, बात ओके, बात समझ आई, अभी तक की कहानी समझ में आई। आज बेटा तीस जून आ गई, ठीक है, और स्पॉट मार्केट में, स्पॉट मार्केट में आज तीस जून है, स्पॉट मार्केट में प्राइस चल रहा है एक डॉलर का, कुछ भी हो सकता है, सेवेंटी वन। आपने कितने में बाय किया हुआ है? सेवेंटी में। बेटा सेवेंटी के हिसाब से पेमेंट करो और चलते बनो, आपको एक लाख डॉलर मिल जाएंगे। आपने इसके लिए ही प्रीमियम दिया था, आप नुकसान से बच गए कि नहीं बच गए? मान लो ये प्राइस बेटा पिचहत्तर हो जाता, अब फील होगा बचे के नहीं बचे? बच गए? फटाफट बताओ बचे के नहीं बचे? बचे। आपको क्या लगता है ये समझाना था मैंने? हट, एक डॉलर का प्राइस हो गया सिक्सटी एट, समझाना तो ये था, मजा तो अब आएगा। स्पॉट मार्केट में प्राइस है एक डॉलर का सिक्सटी एट, हमने फॉरवर्ड मार्केट में बाय किया हुआ है सत्तर रुपए का। बेटा एक काम करो, अगर इनसे खरीद लोगे सत्तर रुपए में तो दो लाख रुपए का नुकसान दिखाई दे रहा है ना। आप कह दो मैं कॉन्ट्रैक्ट फुलफिल नहीं करता, क्या होगा, ये पचास हजार रुपए जब्त हो जाएंगे आपके। कर लो जब्त, चाहिए ही नहीं। और क्या करो बेटा, स्पॉट मार्केट में जाओ, आज एक लाख डॉलर स्पॉट मार्केट से खरीद लो, कितने रुपए मिल जाएंगे? अरे सॉरी, कितने रुपए लगेंगे आपकी जेब से? सिक्सटी एट लैक्स। पचास हजार का नुकसान हो गया आपको, सिक्सटी एट पॉइंट फाइव का पड़ गया। वहां से खरीद लेते तो सत्तर का पड़ जाता, नुकसान हो जाता है बेटा, डेढ़ लाख रुपए और जाते। यहां पचास हजार का ही तो नुकसान हुआ। सर समझ में आ रहा है what do you mean by spot market and forward market? किसके लिए काम आ रही है ये? हैजिंग के। आपका रिस्क कम कर रही है ये, रिस्क ही तो कम कर रही है, यही तो हैजिंग फंक्शन है। सच बता रहा हूं, जिन्होंने नहीं कर रखी ना सीए फाइनल, समझा नहीं सकता कोई हैजिंग, मान जाऊंगा आपको, कोई हैजिंग समझा दे आपको। सीए फाइनल में टॉपिक है, समझ आई बात? ओके है बात। अब एक बात और बोल देता हूं बेटा, जब हम पढ़ रहे थे अभी थोड़ी देर पहले डिमांड ऑफ गुड्स में स्पेक्यूलेशन, याद आई बात? पढ़ रहे थे ना बेटा, वो ये बात है, आपने आज ही डिमांड कर दी एक लाख डॉलर की, लेकिन ये तीन महीने तक के लिए तो स्पेक्यूलेटिव ही है ना डिमांड। पर बेटा मार्केट में तो डिमांड क्रिएट होगी ना कि एक बंदा आया था एक लाख डॉलर मांग कर गया, तो बेटा स्पेक्यूलेशन के केस में भी डिमांड होती है दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से, दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एक पॉइंट ऑफ व्यू से दिल भरता नहीं हमारा, दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से समझना बेटा। आज फर्स्ट ऑफ अप्रैल है, प्राइस है एक डॉलर का सत्तर रुपए हो सकता है, ठीक है, एक डॉलर का प्राइस है सत्तर रुपए, ठीक है, और मैंने आज किसी को एक लाख डॉलर का गुड्स बेचा है, एक्सपोर्ट कर दिया है। एक्सपोर्टर कहता है तीस जून को पेमेंट दूंगा, कहता है तीस जून को पेमेंट दूंगा। अब मुझे डर, मैंने कहा अगर ये गलती से प्राइस गिर गया, अगर मुझे आज पेमेंट मिल जाते तो मुझे सत्तर लाख रुपए मिल जाते, अगर ये कल को सिक्सटी एट रह गया तो क्या होगा, मुझे दो लाख का नुकसान हो जाएगा। आज ही सेल करो। मैं आज ही पहुंच गया फॉरवर्ड मार्केट में, मैंने कहा सेल करे एक लाख डॉलर, ट्रांजैक्शन आज कर रहा हूं, सेटल कब करूंगा? तीस जून को। तीस जून को क्या करूंगा बेटा, एक लाख डॉलर सेल कर जाऊंगा, आपको दे जाऊंगा, आप मुझे मेरा कैश दे देना, रुपी दे देना। ट्रांजैक्शन आज कर रहा हूं, सेटल कब होना? फ्यूचर डेट। हो सकता है फॉरवर्ड मार्केट यही तो होती है, transaction today settled at future date. ठीक है जी, तीस जून आ गई, एक डॉलर का प्राइस एज एक्सपेक्टेड सिक्सटी एट हो गया, रुपी सिक्सटी एट। मैंने इसके लिए ऑप्शन प्रीमियम पे किया हुआ है पचास हजार रुपए, तभी तो कॉन्ट्रैक्ट कराएंगे, पहले एडवांस देना पड़ेगा ना, एडवांस दे रखा है पचास हजार, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। ठीक है जी, हाँ जी, एक डॉलर हो गया सिक्सटी एट एज एक्सपेक्टेड। मुझे क्या फर्क पड़ता है, सत्तर रुपए में बिकेगा मेरा तो सत्तर लाख मिलेंगे, पचास हजार का नुकसान होगा, कोई दिक्कत नहीं, सिक्सटी नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड, कोई दिक्कत नहीं। पर ये थोड़ी समझाना है, आपको पता ही है समझाना क्या है। एक डॉलर हो गया बेटा सेवेंटी टू का, अगर आप सत्तर के दाम पे बेच दूंगा यार दो लाख का नुकसान, छोड़ हम कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करते हैं, पचास हजार कोई नहीं, आप हमारे पचास हजार रख लो। हम क्या करेंगे बेटा, स्पॉट मार्केट में प्राइस चल रहा है, स्पॉट मार्केट में जाकर बेचाओ, ठीक है, बहत्तर लाख मिल जाएंगे, पचास हजार का नुकसान हो तब भी साढ़े इकहत्तर लाख कमा लिए, डेढ़ लाख और बचा गया। This is known as hedging, risk cover होना with the help of forward market and spot market, दोनों को मिलाकर रिस्क हेज हो रहा है। समझ आई बात? ठीक है, एक बात और सर प्लीज, अभी एक बात खत्म नहीं हुई। हमने speculation supply of foreign exchange में भी पढ़ा था, डिमांड में भी पढ़ा था, ये बेटा उसका है। तो मैंने क्या करा, एक अप्रैल को जाके कहता गुड सेल करे, एक लाख डॉलर सेल कर दिए थे मेरे पास, आने कब थे? तीस जून को। स्पेक्यूलेटिव, स्पेक्यूलेटिव सेल ही तो है, और क्या। अभी कहूंगी होगी मेरी सेल, तीन महीने तक तो दूंगा ही नहीं, लेकिन मैंने आर्टिफिशियल सप्लाई तो क्रिएट करी थी इकोनॉमी में। समझ आई बात? ओके हूं अब इस बात पर, ये बताओ बस, ठीक है। तीन फंक्शन थे, एक मैंने बता दिया, बचे दो फंक्शन। दो मिनट के लिए पॉज करते हैं फिर बताता हूं। बेटा फॉरेन एक्सचेंज मार्केट के दो फंक्शन बचे हैं अब, ठीक है, दोनों फंक्शन पढ़ते हैं, बढ़ते हैं आगे। बेटा first one is transfer function and second one is credit function. लो जी, बड़ा जल्दी से समझने की कोशिश करेंगे इन दोनों को। ट्रांसफर फंक्शन, बेटा फॉरेन एक्सचेंज मार्केट हमारे फंड ट्रांसफर कर देती है। Fund transfer may be with the help of bill of exchange, with with the help of bank draft, या it may be a telephonic transfer. लो समझाने की कोशिश करता हूं कुछ बात। बेटा आज मैं एक वेबसाइट ऑपरेट कर रहा हूं अलीबाबा डॉट कॉम, ठीक है। मेरे को कोई चीज पसंद आ गई और उसका प्राइस डॉलर के टर्म्स में लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ इंडियन रुपी के टर्म में, शायद लिखा भी नहीं होता होगा, ठीक है। मेरे को पसंद आ गई, मैं बाय करना चाहता हूं, मैंने बाय करा। बेटा मेरे बैंक अकाउंट से पैसे इंडियन रुपी में कटेंगे और वहां पर पैसे मिलेंगे फॉरेन एक्सचेंज में, फॉरेन करेंसी में पैसे मिलेंगे। It is a telephonic transfer. क्या फंड ट्रांसफर नहीं फंक्शन परफॉर्म करती? करती है। मेरे को कोई प्रोटीन पसंद आ रहा है, आपको पता है जितने भी प्रोटीन इंडिया में बिकते हैं सबसे ज्यादा स्टैब्लिश्ड ब्रांड यूएस के हैं। कोई पर्सन डायरेक्टली खरीदना चाहता है, मिडल मैन से खरीद के नुकसान होता है या महंगा पड़ता है या डुप्लीकेट डुप्लीकेसी बहुत बहुत ज्यादा है। उसने वेबसाइट पर विजिट करा, वहां पर बेटा यूएस डॉलर के टर्म्स में प्राइस फिक्स था और आप इंडियन हो, क्या होगा बेटा, आप फंड ट्रांसफर कर सकते हो, उसकी खुद की करेंसी में ट्रांसफर होगा और आपसे कटेंगे इंडियन रुपी में। क्या फंड ट्रांसफर नहीं होते? ऐसे होते हैं इजिली।
ठीक है। या बेटा मान लो मैं परचेज करने जा रहा हूं कोई अपनी शॉप के लिए गुड्स फॉरेन से, लेट सपोज चाइना, और वो लेंगे यूएस डॉलर में पेमेंट। मैंने यहां से माल की कीमत पता करा ली, सैंपल व्हाट्सएप पर देख लिया, सब कुछ कर लिया। मैंने कहा लेकिन एक बार मैं देख कर आना चाहता हूं। मैंने क्या करा बेटा, यहां से बैंक ड्राफ्ट बनवा कर चला गया उनकी खुद की करेंसी का। वहां गया, देखा गुड्स अपने सामने, मुझे फिट फाइन लगा। मैंने क्या करा, ट्रांसपोर्टेशन पे वेसल की फॉर्मेलिटी पूरी करी, वेसल पर डलवा दिया गुड्स, और बेटा वहां पर जाकर उनको बैंक ड्राफ्ट दे दिया। बेटा आराम से फंड ट्रांसफर हो जाते हैं, तो ट्रांसफर भी एक फंक्शन है इनका, फंड ट्रांसफर होते हैं। And last one is credit function. बेटा फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में उधार मिलता है कि नहीं मिलता? मिल जाता होगा। चलो एक बार फटाफट से जल्दी से बात करते हैं। यूएस इंडिया, ठीक है, आपकी टर्म्स एंड कंडीशन इनके साथ बहुत ठीक है। एल I L C का नाम सुना है कभी? मैं हमेशा बताता हूं, एलसी लेटर ऑफ क्रेडिट। इलेवेंथ पता नहीं पास होके नहीं हो, लेकिन चलो बहुत जल्दी से समझाने की कोशिश करता हूं। बेटा मैंने क्या करा, मैंने यूएस वाले को भेजा कि मेरे को तेरे गुड्स समझ, समझ में आ गए, मेरे को सैंपल भी पसंद आए, काम कर तो वहां से ना गुड्स भेज दे, जैसे ही गुड्स मेरे पास इंडिया पहुंच जाएंगे मैं तेरे को तेरे पैसे दे दूंगा। उसने कहा क्या बात कर रहा है, ऐसे थोड़ी होता है, तू एक काम कर, सबसे पहले ना तू पैसे मेरे अकाउंट में डलवा दे, जैसे ही मेरे पास पैसे आ जाएंगे ना मैं यहां से गुड्स रिलीज कर दूंगा। मैंने कहा यार क्या बात कर रहा है, मैं अगर पैसे भेज दूंगा तेरे को यहां से, तेरे पास पैसे पहुंच गए और तूने बाद में गुड्स ना भेजे तो? कहता है मैंने यहां से गुड्स भेज दिए और बाद में तूने पैसे ना भेजे तो? बेटा देखो ये कोई इंडिया की इंडिया में बात नहीं है और यूएस की यूएस बात नहीं है। गलती से भी अगर इसने यहां से गुड्स ना भेजे, आपने पैसे दे दिए, क्लेम करना महाभारत हो जाएगा, महाभारत। पैसे नहीं क्लेम कर पाओगे, ढूंढ नहीं पाओगे बेटा, दुखी हो जाओगे। मानते हो ना इस बात को? ओवरसीज ऑपरेशन की बात है ये, कोई ऐसी बात नहीं है। और ऐसे ही इसके साथ भी है सिचुएशन। तो बेटा फॉरेन सिस्टम में पैसे का एक सॉल्यूशन है जिसको हम बोलते हैं एलसी, लेटर ऑफ क्रेडिट। शायद कभी सुना हो, इलेवेंथ पास हो तो शायद सुना होना चाहिए, मुझे आए हो पक्का पता है मेरे को कितनों ने सुना है। बेटा LC is a special kind of kind of account जो बैंक के पास खोला जाता है, और इसकी स्पेशलिटी है एक बार बेटा पेमेंट डलवा ली तो आपका विड्रॉल का राइट खत्म है। ठीक है, आपने क्या करा बेटा, इससे पूछा तेरे घर के आसपास कौन सा इंडियन बैंक है, इसने बोला स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। होता होगा फॉरेन में, नहीं होता होगा? होता होगा पक्का, ठीक है। इसने कहा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसने कहा बहुत बढ़िया। ये गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और वहां पर एलसी ओपन करा ली, ठीक है। और बेटा क्या हुआ, इसका विड्रॉल का राइट खत्म। इस एसबीआई बैंक ने इस एसबीआई बैंक को गारंटी दी, बैंक की गारंटी तो वैलिड है, बैंक की गारंटी तो वैलिड है। इस एसबीआई बैंक ने इस बैंक को गारंटी दी कि फंड मेरे पास आ चुका है, मैं दूंगा तेरे को पैसे। तो यहां से गुड्स चलान करवा एक्सपोर्टर से।
एसबीआई बैंक ने गारंटी दे दी इसको, मैं दूंगा तेरे पैसे, तो यहां पर गुड्स दे। इंसान की गारंटी वैलिड नहीं है, बैंक की तो है। बता देता हूं, मेहुल चौकसी नीरव मोदी का जो फ्रॉड हुआ था, बैंक गारंटी का ही पंगा था। जब कहोगे जिस दिन टाइम होगा तो पूरा समझाऊंगा फ्रॉड था क्या, ठीक है जी। तो अब हुआ क्या बेटा, एसबीआई बैंक ने गारंटी दे दी एक्सपोर्टर को। मान लो एक्सपोर्टर का नाम है मिस्टर ई, एक्सपोर्टर से उठा रहा हूं, और यहां पर जो बंदा इंपोर्टर है उसका नाम है मिस्टर आई, ठीक है जी। बेटा इसने गुड्स बनाए, वेसल पर रखवा दिए। क्या वेसल से कोई रसीद मिलती होगी? मिलती है, known as bill of lading. कुछ याद हो? हाँ याद है, याद है, याद है। बिल ऑफ लेडिंग मिल गया इसको। तो बेटा ये क्या करता था, ये bill of lading hand over करता था एसबीआई को, ये एसबीआई इस एसबीआई को हैंड ओवर करता था, एसबीआई को प्रूफ मिल गया, हाँ जी वहां से गुड्स चल चुके हैं। तो ये एसबीआई पेमेंट रिलीज करता था, यहां तक आती थी और ये इसको पेमेंट दे देता था। और ये बिल ऑफ लेडिंग ये हैंड ओवर करता था मिस्टर आई को, जो पोर्ट पर जाता था, बिल ऑफ लेडिंग दिखाता था और गुड्स रिलीज करके ले आता था। पता है आपको? चलो दूसरी बात, ये तो थोड़ी बताना था, क्रेडिट फंक्शन है, ये तो नगद हो गया। उधार क्या है फिर, उधार किस बात का है, उधार किस बात का है बेटा? आप दोनों एक दूसरे के नो नो, मिस्टर ई और आई, ठीक है, एक दूसरे के नो नो। पेमेंट अभी नहीं करी एलसी में, इसने क्या करा, गुड्स चलवा दिए, एसबीआई बैंक को बिल ऑफ लेडिंग दे दिया, साथ ही दिया एक बिल ऑफ एक्सचेंज। इस एसबीआई ने ये bill of exchange as well as bill of lading दिया इस एसबीआई बैंक को। बेटा if bill of exchange is sight draft, sight draft समझते हो, देखते ही पेमेंट करो। इसका मतलब होता है क्या, पहले बिल ऑफ एक्सचेंज दिया जाएगा, उसके साइन कराए जाएंगे, हाथों हाथ पेमेंट ली जाएगी और उसको बिल ऑफ लेडिंग दिया जाएगा। ये भी क्रेडिट फंक्शन नहीं है। क्रेडिट फंक्शन क्या है, usance draft. Bill of exchange दो तरीके का, एक होता है साइट ड्राफ्ट, मतलब देखते ही पेमेंट करना, एक होता है यूसांस ड्राफ्ट। बेटा मान लो ये bill of exchange usance draft है और ये बिल ऑफ लेडिंग आपके पास आया, तो बेटा इस एसबीआई बैंक की जिम्मेदारी होगी पहले यूसांस ड्राफ्ट पे साइन कराएगा। ये यूसांस ड्राफ्ट पे साइन करेगा आई इंपोर्टर, उसमें सारी शर्तें लिखी होंगी कि आपको तीन महीने में, मैक्सिमम टेन्योर होता है नब्बे दिन, तीस, तीन महीने में तो पेमेंट करनी ही पड़ती है, यानी कि तीन महीने तक का उधार हो सकता है। इसने साइन करा, हाँ मैं एग्री करता हूं कि मैं तीन महीने के बाद पेमेंट करूंगा, अदरवाइज मेरे ऊपर ये एक्शन ले लेना, वो एक्शन ले लेना, सब कुछ लिख दिया, साइन कर दिया इसने। जैसे ही साइन होएंगे, अब एसबीआई बैंक इसको बिल ऑफ लेडिंग देगा, ये गुड्स क्लियर कराएगा, यूज करेगा, बेचेगा, नब्बे दिन के बाद इसको पेमेंट करेगा। ये बेटा यही है credit function. Foreign exchange market में क्रेडिट फंक्शन होता है।
मैं यही दिखा रहा था आपको, मैक्सिमम 90 दिन का उधार मिल सकता है। ऑल्दो मैं, मेरा इतना डिटेल पढ़ाना जरूरी नहीं था, मैं अगर आपको बोल देता कि यूसांस ड्राफ्ट में होता है तो आप शक्लें देखते हैं मेरी, ये क्या चीज होती है, इसलिए मेरे को डिटेल पढ़ाना पड़ा।
साइट रेट का फायदा क्या है?
साइट ड्राफ्ट का फायदा क्या हुआ, अभी तक पेमेंट नहीं आई, नहीं बनवाना चाहता ये एलसी, ये अपना विड्रॉल का राइट नहीं खत्म करना चाहता, हो सकता है। मैं आपसे पूछूं आरटीजीएस नेफ्ट का क्या फायदा, दूसरे बैंक में जाकर कैश ही जमा करा लिया करो। हर चीज का अपना फायदा नुकसान है भाई। चलो ठीक है जी, बाय बाय।